आज मैं आपके साथ एकदम unique and delicious paneer cutlet curry recipe share करूंगी, जिसको बहुत ही सिंपल तरीके से बनाया जा सकता है एंड इंग्रेडिएंट जो भी मैंने इसमें यूज़ किए हैं ऑलरेडी आपके किचन में अवेलेबल होंगे। एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए। हेलो गाइस, मैं एकता स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल Khana on Demand में। एंड एक रिक्वेस्ट है आप लोगों से, जो भी इस चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए सो that मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। देखते हैं रेसिपी को। इसके लिए सबसे पहले ग्रेवी तैयार करेंगे। मैंने ऑयल डाल दिया है कढ़ाई में, ये क्यूमिन सीड थोड़ा सा, ये जिंजर है जिसको मैंने चॉप कर लिया था, ग्रीन चिली, ये गार्लिक है जिसको पील कर लिया था, हल्का सा सौटे कर लेंगे इसको। ये टू मीडियम साइज़ के अनियन है जिसको चॉप कर लिया है रफली। अगर आप नहीं खाते हैं अनियन एंड गार्लिक तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसको भूनना है। ये टमाटो है जिसको मैंने रफली चॉप्ड कर लिया था, ये फोर मीडियम साइज़ के टमाटो हैं। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया है और इसको मिक्स कर देंगे। इसको फाइव मिनट के लिए कवर कर देंगे जिससे कि ये बहुत जल्दी कुक हो जाएगा। फाइव मिनट के बाद में देखिए जो टमाटोज़ हैं वो बॉयल हो चुके हैं। वो चला के मैंने गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है और इसको इस तरीके से छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद में इसका पेस्ट बना लेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक देखते हैं नेक्स्ट प्रोसेस को। के लिए मैंने ये पनीर लिया है, ये पाँच सौ ग्राम पनीर है जिसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। जो थोड़ा वाला पनीर है उसको मैंने ग्रेट कर लिया है स्टफिंग कर के लिए। थोड़ा सा सॉल्ट ऐड किया है, थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस तरीके से लम्स नहीं रहने चाहिए इसमें। और इसको साइड में रख देंगे। इसके बाद में जो बचा हुआ पनीर था उसको भी ग्रेट कर लेंगे। तरीके से मैंने ग्रेट कर लिया है इसको। और ये बॉयल पटेटोज़ हैं जिसको मैंने बॉयल करके रख दिया था थोड़ी देर फ्रिज में, जिससे कि इसमें मॉइस्चर ना रहे। इसको भी मैश कर लिया है और इसको इसमें डाल देंगे।
ये टर्मरिक पाउडर थोड़ा सा, red chilli powder, coriander powder, ये थोड़ा सा garam masala and salt as per your taste add कीजिए। ये कोरिएंडर लीव्स एंड ये अरारोट जिसको कॉर्नफ्लोर भी कहते हैं, मैंने यूज़ किया है। आप चाहें तो इसकी जगह मैदा भी ले सकते हैं। और इसको इस तरीके से डो की फॉर्म में बना लेंगे और इसको साइड में रख लेंगे। इसके बाद में जो हमने स्टफिंग तैयार की थी उसको इस तरीके से बॉल्स में डिवाइड कर लेंगे। ये देखिए टेन बॉल्स बन गई हैं इसकी। अभी जो हमने मिक्सचर तैयार किया था उसको भी टेन पीसेस में डिवाइड कर लेंगे, जिससे कि जो भी कटलेट बनाएंगे हैं उसका जो साइज़ है वो इक्वल रहेगा। इसलिए पहले से इसको डिवाइड करके रख लेते हैं इस तरीके से। और इस तरीके से इसको प्रेस करते हुए इस तरीके से इसमें जो स्टफिंग बनाई थी वो फिल कर देंगे और इसको इस तरीके से हल्के से प्रेस करते हुए इस तरीके से क्लोज़ कर देंगे। तरीके से। एंड शेप आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं। कटलेट हैं तो मैं इसको लॉन्ग शेप में रखूँगी, आप चाहें तो राउंड शेप में भी रख सकते हैं। अच्छे से करना है आपको इस तरीके से, हल्के हाथ से करना है, नहीं तो जो स्टफिंग है वो बाहर निकल जाएगी। और इसको सूखे आटे में डिप कर लेंगे इस तरीके से। डिप कर लिए मैंने ये सारे कटलेट बना लिए हैं और इसको फाइव मिनट के लिए रख देंगे। फाइव मिनट के बाद में इसको फ्राई करेंगे इस तरीके से। फ्राई करने के लिए जो आपका फ्लेम है गैस का वो मीडियम होना चाहिए, ना तो बहुत ज़्यादा हाई ना तो बहुत ज़्यादा लो। ज़्यादा इसको टच नहीं करेंगे, नहीं तो स्टफिंग निकल जाएगी बाहर।
बहुत हल्के हाथ से इसको करना है और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई करना है। देखिए ऑलमोस्ट हो चुके हैं ये फ्राई। इसके बाद में एक टिश्यू पेपर पे इसको निकाल लेंगे, जिससे जो भी एक्स्ट्रा ऑयल होगा वो एब्जॉर्ब कर लेगा। बहुत केयरफुली आपको बनाने हैं। ये निकालिए मैंने। इसके बाद में जो हमने अनियन और टमाटो का जो तैयार किया था उसका पेस्ट बना लिया। सब्जी के लिए मैं ये बटर डाला है, आप चाहें तो ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा क्यूमिन सीड, ये रेड चिली, थोड़ा सा तेज पत्ता, ये सिनेमन स्टिक, लौंग, इलायची, थोड़ी सी एक काली मिर्च, क्योंकि जो खड़े मसाले हैं बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसका। और जो पेस्ट बनाया था वो मैंने इसमें ऐड कर दिया है। इस तरीके से अभी जो ग्रेवी है वो बॉईल होने लगी है। भूनना है इसको भी अच्छे से। इसके बाद में जो स्पाइसेस हैं वो ऐड करेंगे। ये turmeric powder, coriander powder, red chilli powder, garam masala, अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसको तरीके से। और ग्रेवी को पहले से ही अच्छी तरीके से कुक कर लेंगे। इसके लिए मैंने इसको कवर कर दे रही हूँ। फाइव टू सिक्स मिनट के लिए आप इसको कुक करना है। देखिए अच्छे से कुक हो चुकी है ये। ये थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स हैं, मैं आप, आपको सजेस्ट करूँगी कि जो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी है वो लिक्विड फॉर्म में ही रखें, क्योंकि जब आप ये ऐड करेंगे तो जो वो बहुत ज़्यादा वाटर एब्जॉर्ब करता है तो फिर ग्रेवी नहीं बचेगी, इसलिए आप इसको लिक्विड फॉर्म में रखें। जो मैंने बनाए थे कटलेट वो सारे ऐड कर दिए इसमें इस तरीके से। अब इसको ढकना नहीं है, बस फाइव मिनट के लिए आपको कुक करना है। देखिए अपने आप जो ग्रेवी था वो कम होता जा रहा है और ठंडा होने के बाद में और भी ज़्यादा एब्जॉर्ब करेगा, तो आपको इस चीज़ को ध्यान में रखना है। इस तरीके से ज़्यादा देर तक कुक नहीं करना है, नहीं तो ये टूट जाएंगे। इसके बाद में ये chopped coriander leaves, five minute के बाद में इसकी जो कंसिस्टेंसी है और भी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। लीजिए आपकी Paneer Cutlet Curry Recipe बनके तैयार है। बहुत ही यमी होती है ये, एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करके देखिए और इसको आप इंजॉय कर सकते हैं।